नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pathfinder study point में। मैं दिवाकर गुप्ता एक बार फिर से आपका वेलकम करता हूं। दोस्तों, 10 फरवरी को UPPCL ARO का एग्ज़ाम हुआ था, जिसमें कंप्यूटर मैंने हिंदी वाला पेपर अपलोड कर दिया है। अब मैं कंप्यूटर का भी पेपर अपलोड करूंगा, क्योंकि UPPCL में दिक्कत क्या है कि प्रीवियस ईयर पेपर्स नहीं मिलते हैं और काफ़ी दिक्कत होती है। तो ऑफिशियल सॉल्व जो आया है 18 तारीख को, उसको उसी की मैं आपको सॉल्यूशन दिखा रहा हूँ कि कौन से क्वेश्चंस का क्या सही था। और जिन लोगों को आगे भी एग्ज़ाम देना है, तो पहली चीज़ तो इसमें टोटल 50 क्वेश्चन होते हैं और हर क्वेश्चन को एक नंबर होता है सही करने पर, और गलत करने पर यानी रॉन्ग आंसर देने पर माइनस मार्किंग होती है वन बाई फोर्थ। और 50 में 20 नंबर लाना ज़रूरी है कंप्यूटर में, तभी आगे जो इसके बाद जो 200 क्वेश्चंस का जो है हिंदी और इंग्लिश जीएस होता है वो चेक होगा, नहीं तो नहीं चेक होगा। और ये जो हिंद कंप्यूटर का पेपर है ये क्वालिफाइंग इन नेचर है, इसका मेरिट में नंबर नहीं जोड़ा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम इसको। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? तो मोजिला जो है एक सर्च इंजन नहीं है। बाकी याहू, बिंग और गूगल एक सर्च इंजन है। मोजिला क्या है? मोजिला एक ब्राउज़र है, जो वेब ब्राउज़र है। फिर निम्नलिखित में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का प्रकार नहीं है? तो लैंग्वेज प्रोसेसर जो है ये कोई भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का प्रकार नहीं है। फिर ये कौन सा इसमें से एक कंप्यूटर की मेमोरी नहीं है? तो डीवीडी मेमोरी होता है, फ्लैश ड्राइव भी होता है, हार्ड ड्राइव भी होता है, लेकिन कोडर जो होता है ये मेमोरी नहीं होती है। फिर फोर्थ क्वेश्चन हम देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक वीडियो कॉलिंग एप्लीकेशन नहीं है? तो गूगल वी आई आई पी जो है ये इससे जो है कोई चैट या कॉल वाला एप्लीकेशन नहीं है। इसके अलावा जियो चैट, आई एम ओ और गूगल डुओ ये सब जो है कॉलिंग के, वीडियो कॉलिंग के एप्लीकेशन है, जिस प्रकार से स्काइप होता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक कंप्रेशन टूल नहीं है? तो आर्चीवर जो है कंप्रेशन टूल नहीं है। बाकी आप जानते हैं, अगर आप कंप्यूटर के बारे में जानते हैं तो जिप, जिप फाइल को कैसे कंप्रेस किया जाता है, विन आर आर है, पी जिप है और सेवन जिप, ये सब आर्च वो है, लेकिन आर्चीवर जो है ये कंप्रेशन का कोई टूल नहीं है। इनमें से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण नहीं है? तो विंडो एक्सप्लोरर आप जानते हैं कि विंडो एक्सप्लोरर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता है, ये विंडो को ओपन करने का एक एप्लीकेशन होता है। F L V file player कौन सा है इसमें से? तो वी एल सी मीडिया प्लेयर जो हम लोग यूज़ करते हैं कंप्यूटर में, वो एक जो है एफ एल वी फाइल को प्ले कर सकता है। फिर निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रोसीजरल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है? तो सी प्लस प्लस जो है एक प्रोसीजरल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। इसके अलावा बेसिक, फोर्ट्रान और सी जो है ये प्रोसीजरल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं। फिर which of these are not a valid audio format, तो इसमें से कौन सा ऑडियो फॉर्मेट सही नहीं है? तो एफ एल वी जो होता है ये वीडियो फॉर्मेट होता है और ऑडियो नहीं होता। एम पी फोर, डब्ल्यू ए वी और एम पी थ्री ये सब जो है ऑडियो फाइल्स होती हैं। फिर which of these is not a valid floating constant use in C language, तो इसका आंसर होगा सेवन। फिर इन, इनमें से कौन सा एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है? तो कैस्पर स्काई जो है, सॉरी हैंगआउट जो है एक एंटीवायरस नहीं है। आप जानते हैं हैंगआउट पे क्या किया जाता है, ये मैसेजिंग और चैटिंग का ऐप है। बाकी इसके अलावा अवीरा, क्विक हील और कैस्पर स्काई ये सब जो है एंटीवायरस हैं। फिर डाटा ट्रांसफ़र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सी केबल सबसे धीमी है? तो ट्विस्टेड पेयर केबल जो होती है ये सबसे धीमी होती है, बाकी जो इसमें सब दी हैं ये सब तेज होती हैं। फिर डाटा केबल मतलब डाटा ट्रांसफ़र के लिए सबसे तेज केबल अब पूछा है, तो ऑप्टिकल फाइबर जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, आप जानते हैं कि इस समय जितने भी इंटरनेट यूज़ होता है वो ऑप्टिकल फाइबर पे यूज़ होता है, तो ये सबसे तेज जो है डाटा ट्रांसफ़र के लिए यूज़ होता है। फिर निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क सामान्यतः सबसे धीमा होता है? तो वैन जो होता है यानी वाइड एरिया नेटवर्क, ये सबसे धीमा नेटवर्क होता है। लैन मैन जो है ये सब तेज होते हैं। फिर एम एस वर्ड 2007 में फॉन्ट के साइज को अगर कम करना है तो उसके लिए शॉर्टकट क्या होना चाहिए? तो कंट्रोल शिफ्ट और प्लस दबाते हैं तो फॉन्ट का साइज कम हो जाता है। फिर जी I F image format कितने किस कितने कलर्स को सपोर्ट करता है? तो जी I F जो फाइल होती है ग्राफिकल इंटरचेंजेबल फाइल, ये 256 जो है तरह के कलर को सपोर्ट करता है। फिर डॉट बी एम पी जो है फाइल जो होती है ये किसका किसके लिए होती है? तो इसको कहते हैं बिटमैप इमेज फाइल। ये एक तरह की इमेज सॉफ्टवेयर की फाइल होती है और इसका फुल फॉर्म होता है बिटमैप इमेज फाइल। फिर डिस्क फ्रेगमेंटर क्या होता है? जब आप जानते हैं कि आपके जो है ड्राइव्स में गड़बड़ी हो जाती है और स्पेस की प्रॉब्लम आ जाती है तो डिस्क फ्रेगमेंटर जो होता है ये चलाया जाता है उसमें, तो ये एक यूटिलिटी ट्यूब ट्यूब टूल है कंप्यूटर का। फिर बिट पर सेकंड की यूनिट क्या है? तो बिट पर सेकंड जो है डाटा ट्रांसफ़र रेट होता है। जैसे हम कहते हैं कि हमको इतने अस्सी बिट पर सेकेंड रेट से जो है इंटरनेट चल रहा है, तो या जो है हम फाइल को कॉपी कर रहे हैं तो डाटा जो ट्रांसफ़र होता है उसकी जो रेट होती है वो बिट्स पर, पर सेकेंड में नापी जाती है। फिर एसएसएल जो होता है ये इसका वो तो क्या फुल होता है, तो सिक्योर सॉकेट लेयर, एसएसएल का जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है, secure socket layer. Size of string literal कितना होता है, स्ट्रिंग लिटरल का साइज जो है चार होता है। फिर binary number system has a base, तो बाइनरी सिस्टम आप जानते हैं कि जीरो वन पे ऑपरेट होता है, तो जीरो और वन यानी दो दो जो है बाइनरी सिस्टम में बेस होते हैं। फिर processing of textual matter and creation and document done through, तो जो टेक्स्ट या डॉक्यूमेंट बनाए जाते हैं वो किसमें बनाए जाते हैं, वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर, जैसे एम एस वर्ड हुआ, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, तो इसको क्या कहेंगे, वर्ड्स प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर कहेंगे। फिर I am P S का फुल फॉर्म क्या होता है, इमीडिएट पेमेंट सर्विस, जैसे आप जो है आर टी जी एस और नेफ्ट ये सब यूज करते हैं, इसी तरह से I am P S भी होता है कि अगर किसी को तुरंत बहुत इमीडिएट पैसा भेजना है तो I am P S service यानी इमीडिएट पेमेंट सर्विस का यूज करते हैं। फिर ऑपरेटिंग सिस्टम एवं भाषा प्रोसेसर यानी operating system and language processor को एक साथ मिलाकर क्या कहते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर कहते हैं। Network interface unit is also known as terminal access point, यानी टी ए पी भी इसको कहते हैं शॉर्ट में, तो टर्मिनल एक्सेस पॉइंट। फिर इंटरप्रेटर जो होता है ये क्या करता है, converts high level language into machine language. फिर एक शब्द होता है फार्मिंग जो हैकिंग से रिलेटेड है, इसमें क्या होता है, डीएनएस सॉफ्टवेयर की भेद्यता का मतलब is exploitation of a vulnerability in the DNS server software which allows to a hacker to acquire a domain name. मतलब किसी की वेबसाइट पे जो डोमेन नेम होता है यानी जो वेबसाइट का नाम होता है, तो उसके डोमेन नेम को जब हैकर हैक कर लेता है और वो क्या करता है, वो उस वेबसाइट पे जो आने वाला लोगों का ट्रैफिक है उसको डाइवर्ट कर देता है दूसरी वेबसाइट पे, तो इस चीज़ को क्या कहते हैं, फार्मिंग कहते हैं टेक्निकल भाषा में, साइबर की भाषा में। फिर एम एस पावर पॉइंट में अगर हमको किसी भी टेक्स्ट को सेलेक्ट करके उसको बोल्ड फॉर्मेट करना है तो उसके लिए हम कौन सी की यूज़ करते हैं, कंट्रोल बी यूज़ करते हैं। Control B for bold, control के साथ बी को दबाते हैं। फिर एप्रानेट की जो स्थापना हुई थी वो 1969 में हुई थी।
To create a bookmark to assign a name of a specific point in a document command is available. तो एम एस वर्ड में अगर हमको कोई डॉक्यूमेंट क्रिएट किया है उसमें बुकमार्क कहीं पर देना है तो ये बुकमार्क का ऑप्शन कहाँ आता है, वो इंसर्ट में आता है। इंसर्ट टैब जो उसमें होता है उसके अंदर हमको बुकमार्क का ऑप्शन मिलता है। फिर प्लॉटर क्या होता है, आप जानते हैं जैसे ये विनाइल बोर्ड छपते हैं और बड़े-बड़े बैनर्स आजकल छपते हैं, तो ये एक बड़ी मशीन होती है जो प्रिंटर जैसी ही होती है, कलर्ड प्रिंट करती है, तो उसको प्लॉटर बोलते हैं। तो ये क्या हो गया, एक आउटपुट डिवाइस हो गई। फिर एक डीवीडी की जो है क्षमता कितनी होती है, 4.7 जीबी होती है। फिर वो मैसेज जो एक वेब सर्वर वेब ब्राउज़र को भेजता है जिससे कि वेब सर्वर किसी विशिष्ट वेबसाइट पर यूज़र की गतिविधियों की जानकारी रख सके, उसको क्या कहते हैं, कुकीज़ कहते हैं। तो कुकीज़ हमारे उसमें सेव होती जाती हैं, जो जैसे ही मान लीजिए हम बार बार, जैसे मान लीजिए हम UPPSC की साइट को खोलते हैं, दिन में चार बार खोलते हैं, तो आप देखते होंगे कि वो साइट एकदम से बहुत तेज, आप यूपीपी लिख पाएंगे तब तक वो साइट का पूरा डोमेन नेम आ जाता है, और जैसे ही खोल, खोलेंगे वो पेज बहुत तेज खुलता है। तो क्या होता है, उसकी जो कुकीज़ होती है वो हमारे सिस्टम में सेव हो जाती है ब्राउज़र में, तो उससे जो है वो तेज़ी से खुल जाता है। फिर ऑडियो एडिटिंग जो की जाती है वो किस सॉफ्टवेयर के थ्रू की जाती है, तो जो तीनों सॉफ्टवेयर इसमें से दिए हुए हैं, सॉरी उसमें से एक और दो जो दिए हुए हैं, ऑडेसिटी और वीएलसी, इनके द्वारा ऑडियो में जो है किसी तरह के ऑडियो की एडिटिंग की जा सकती है। और ये जो पिकासा सॉफ्टवेयर है ये क्या है, ये जो है एक इमेज को, इमेज को जो है एडिट करने का सॉफ्टवेयर होता है। फिर इमेज एडिटिंग के बारे में पूछा है कि इमेज एडिटिंग किन सॉफ्टवेयर्स पे की जाती है, तो Adobe Photoshop, Microsoft Office picture viewer और पिकासा, ये तीनों पे जो है एडिटिंग की जाती है। यानी इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया, वन टू एंड थ्री, तीनों इसका सही आंसर। फिर स्केप सीक्वेंस जो इस तरह से लिखा जाता है, जो सी प्लस प्लस लैंग्वेज में यूज होता है वो किसके लिए किया जाता है, तो कैरिएज रिटर्न के लिए इसका यूज होता है। फिर इसी तरह से स्केप सिस्टम जो है ये वाला बी वाला, और ये यूज होता है बैक स्पेस के लिए। जो लोग प्रोग्रामिंग पढ़े हुए हैं वो जानते हैं कि इसका बाकी आ, जिनको सी लैंग्वेज के बारे में नहीं जानकारी है तो इसको समझना थोड़ा आसान नहीं है। फिर minimum limit of fund transfer जो आरटीजीएस होता है, जब हम बैंक में फंड का ट्रांसफ़र किए तो उसमें सब अगर मिनिमम की बात करें तो आरटीजीएस के थ्रू दो लाख से कम की मनी नहीं ट्रांसफ़र की जा सकती है।
फिर हम एक गूगल क्रोम में एक नया विंडो खोलने के लिए हम क्या कौन सी शॉर्टकट की दबाते हैं? Control N, N for new, यानी कंट्रोल के साथ एन दबाएंगे तो एक नया विंडो खुल जाएगा। फिर for best possible result in job scheduling किसको मिनिमम करना चाहिए? तो, तो वेटिंग टाइम को मिनिमम करना चाहिए उसमें। फिर एम एस पावर पॉइंट जो होता है जिसमें स्लाइड और प्रेजेंटेशन तैयार की जाती है, उसमें क्या है, चित्रों के सेट के पर आधारित प्रेजेंटेशन निर्माण के लिए किस कमांड का उपयोग करते हैं? तो फोटो एल्बम का उपयोग करते हैं। अगर हमको उसमें चित्रों को एक साथ दिखाना है एक के बाद एक, तो फोटो एल्बम का जो ऑप्शन होता है उसको, उसका चयन करते हैं। फिर all attribute combination inside a relation that can serve as a primary key, उसको क्या कहते हैं? कैंडिडेट की कहते हैं। फिर what is the full form of A G P? तो ए जी पी का फुल फॉर्म क्या है? Accelerated graphic port. Which is the short key to display the sum of selected. जैसे हम एम एक्स एक्सेल की जो फाइल होती है उसमें अगर हमको एक टेबल का पूरा सम करना है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, आल्ट प्लस दबाते हैं, जो उसका शॉर्टकट की होता है। Two to the power ten kilobyte किस कितने के बराबर होता है? तो ये एक मेगाबाइट के बराबर होता है। इसी तरह से two to the power ten megabyte किसके बराबर होता है? तो वो एक गीगाबाइट के बराबर होता है, या गीगाबाइट भी कहते हैं उसको। फिर फायरवॉल क्या होता है? जो विंडोज़ में फायरवॉल होता है जो हैकिंग से बचाने के लिए और फिशिंग टूल से बचाने के लिए होता है, तो ये कहाँ कहाँ यूज होता है? तो सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर दोनों में जो है इसका प्रयोग किया जाता है। फिर स्लिप एस एल I P का फुल फॉर्म क्या है? सीरियल लाइन इंटरनेट प्रोटोकॉल। उसके बाद the full form of SIM, तो सिम का फुल फॉर्म बहुत आसान है, आप जानते हैं, सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। फिर which of the following terms can be best associated with sports swimming, तो ब्रेस्ट स्ट्रोक, ये जीएस का पेपर अब शुरू हो गया यहाँ पर। तो जीएस का पेपर हम एक नए सेगमेंट में लेते हैं क्योंकि यहाँ तक कंप्यूटर का ठीक है। तो अब जो नया सेगमेंट आएगा उसमें हम जो है जीएस के पेपर का सॉल्व करेंगे। Thank you for watching, subscribe जरूर कर लीजिए। नमस्कार।